Hello everyone, welcome back to our channel Kanishkaacademy. जैसे कि हम बात कर रहे थे प्रीवियस क्लास में चार्ज के बारे में, तो चार्ज की जो सबसे बेसिक यूनिट होती है वो कूलम्ब होती है। और जैसे कि हमने पढ़ा था कि वन कूलम्ब जो बराबर होता है वो six twenty five into ten to the power sixteen electron के बार बराबर होता है। कहने का मतलब ये है कि अगर हम कह, कोई कह रहा है कि भाई किसी पॉइंट पे एक कूलम्ब का चार्ज है, इसका मतलब ये है कि उसके पास six twenty five into ten to the power sixteen electron का डिफेक्ट है, है ना। और हमने कल ये भी पढ़ा था कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स या बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं। तो ऑर्बिट के जो आउटर मोस्ट पार्ट में होते हैं इलेक्ट्रॉन्स, वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स या बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहलाते हैं, जिन्हें हम आसानी से अटैच या डी अटैच कर सकते हैं, है ना। ठीक है दोस्तों, तो आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक करंट के बारे में। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास होने वाली है आपके लिए। देखिए, जैसे कि हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक करंट की, तो करंट पहले हम करंट शब्द को समझते हैं। करंट को हिंदी में अगर हम कहें तो ये इसको कहते हैं हम धारा। तो जैसे धारा किसी लिक्विड के फ्लो को भी कहते हैं, है ना। जैसे नदी का नदी का जो बहाव होता है उसको भी हम धारा कहते हैं। तो इन द सेम मैनर जब जो चार्ज का फ्लो होता है या इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है, इसको हम बोलते हैं electric current. So what is basic definition is the flow of free electrons और charge in a definite direction is called electric current. मतलब अगर किसी एक ही दिशा में हमारे इलेक्ट्रॉन्स बह रहे हैं या फ्लो कर रहे हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रिक करंट। देखिए, वैसे तो जो हम direction of flow of current लेते हैं वो पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्शन में लेते हैं, बट जो हमारा करंट फ्लो होता है वो बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स के अपोजिट डायरेक्शन में हम कंसिडर कंसिडर करते हैं। जो कन्वेंशनली कंसिडर कंसिडरेशन किया जाता है हमारे चार्ज के फ्लो को, वो इलेक्ट्रॉन के फ्लो के अपोजिट डायरेक्शन में किया जाता है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये एक कंडक्टर है जिसके अंदर से फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं। और जैसे कि ये यहाँ पे देखिए बैटरी के टर्मिनल्स दिख रहे हैं आपको, है ना। ये प्लस टर्मिनल है, ये माइनस है, यहाँ पे से करंट फ्लो हो रहा है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन्स बेसिकली कहाँ अट्रैक्ट हो रहे हैं, किस टर्मिनल पे, पॉजिटिव टर्मिनल पे, और नेगेटिव टर्मिनल से रिलीज हो रहे हैं। बट हम जो conventionally direction of flow of current लेंगे वो इसके अपोजिट डायरेक्शन से डायरेक्शन में लेंगे, मीन्स इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो के अपोजिट डायरेक्शन में हम करंट का फ्लो लेते हैं, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं हम मेजरमेंट ऑफ करंट की। ठीक है, अब ऑब्वियसली बात है, अगर कोई भी चीज़ फ्लो हो रही है, बह रही है और कोई भी क्वांटिटी है तो उसको हमें मेज़र भी करना होगा, है ना। तो मेजरमेंट ऑफ करंट की अगर हम बात करें तो इसकी एसआई यूनिट एम्पियर होती है। Basic unit of electric current measurement is ampere. और इसको अगर हम दूसरे शब्दों में कहें कि flow of charge in a definite direction with an instant time, है ना, the flow of electric charge across a surface at the rate of one coulomb per second. Simple से शब्दों में कहें अगर हम इसे तो I is equal to dQ upon dt means Q is charge, Q क्या है, चार्ज है, जिसकी यूनिट क्या होती है, कूलाम होती है, और T है क्या हमारा टाइम है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर एक सेकंड में एक कूलाम चार्ज फ्लो हो रहा है, है ना, एक सेकंड में एक कूलाम का चार्ज फ्लो हो रहा है, it means हमारे पास कितना है, एक एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। दूसरे शब्दों में कहें तो अगर एक कूलाम का चार्ज एक सेकंड में फ्लो हो रहा है तो हमारा मीटर अमीटर रीडिंग क्या होगी, one ampere. It is the measurement of current. अब आगे देखते हैं हम क्या, EMF, that is electromotive force. अब जैसे कि हम जानते हैं कि अगर जैसे अगर हमें पानी को बहाना है, कहने का मतलब यह है अगर किसी पाइप में से पानी बह रहा है तो पानी कब बहता है, जब उसमें प्रेशर हो। ठीक है, जब हम पाइप में एक साइड से पानी डालेंगे तभी दूसरे साइड से निकलेगा ना। तो flow of water is due to the pressure. In the similar manner हमारा करंट भी तब फ्लो होता है जब हम उसमें ईएमएफ सोर्स लगाते हैं। जब उस तक किसी भी कंडक्टर में पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा या ईएमएफ अप्लाइड नहीं होगा तब तक उसमें करंट फ्लो नहीं हो सकता। So what is EMF is electromotive force is a measurement of energy that causes current to flow through a circuit. जिसके कारण से करंट फ्लो होता है उसे हम ईएमएफ कहते हैं। जैसे कि अब हमारे पास क्या है एग्जांपल के लिए, सेल्स हैं, बैटरीज हैं, है ना। तो सेल्स और बैटरीज का काम क्या होता है, ईएमएफ इंड्यूस करना। ईएमएफ के सोर्स होते हैं, ये एक प्रेशर प्रोवाइड कराते हैं टू फ्लो ऑफ करंट। तो जो फोर्स लगता है, force due to electric field on the electrons is what, F is equal to Q E. ठीक है, I hope you understand it. अब बात करते हैं हम पोटेंशियल डिफरेंस की। देखिए टर्म पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या होता है कि देखिए पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। जैसे हमारे पास टू पॉइंट्स हैं, एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है। अब मुझे एक चार्ज दिया गया है तो मुझे उसको कहाँ से ए से बी तक ले के जाना है। तो जब भी हम किसी चार्ज को एक स्थान से दूसरे स्थान या फिर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मूव कराना हो तो हमें कुछ ना कुछ काम तो करना पड़ेगा, है ना। तो इसी को ही क्या बोलते हैं हम, पोटेंशियल डिफरेंस। सो that अगर हम अलग टर्म्स में बात करें तो जैसे कि एक व्यक्ति है, उस पे के पास फाइव वोल्ट्स का चार्ज है, ओके, और इसके पास टू वोल्ट्स का है। तो what is the basic difference between A and B is three volt. So here we can say that there is a potential difference of 3 volts. So potential is nothing but a energy. Means हर एक पॉइंट के पास अपनी एक एनर्जी होती है, that is हर एक व्यक्ति का अपना पोटेंशियल होता है। वैसे ही हर एक मॉलिक्यूल, हर एक पार्टिकल, हर एक चार्ज पार्टिकल का अपना एक पोटेंशियल होता है। That is what we called potential. देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे एक हायर पोटेंशियल पॉइंट है जहाँ पे पानी भरा रहा है और it will flow to the lower pressure point, है ना। इसलिए इसको कहते हैं अपन, जब भी पोटेंशियल चार्ज फ्लो होता है वो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की ओर होता है। So I think it is sufficient and more than sufficient for today. We will discuss more about it tomorrow in next class. Thank you.